हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका IGNOU BABA में। I hope you are doing well. दोस्तों, IGNOU के सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट है। अपडेट IGNOU Online Examination को लेकर है, ऑनलाइन कोर्सेज के। बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझसे पूछते थे कि सर ऑनलाइन कोर्स का एग्जामिनेशन कब से होगा, क्योंकि ओडीएल के एग्जाम IGNOU लगातार लेता आ रहा है, वो भी टाइमली ले रहा है। तो देखिए, ऐसे में IGNOU ने कल ही ये नोटिफिकेशन रिलीज किया है कि अब जो ऑनलाइन कोर्सेज है उनके भी एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया है, जिसका लिंक है ignou dot A C dot in. जैसे आप इस वेबसाइट को ओपन करोगे, स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आओगे तो देखोगे राइट हैंड साइड पे आपको एक यहाँ पर नोटिफिकेशन दिखेगा जो कल ही एक्टिवेट हुआ है, रात में आया है ये नोटिफिकेशन, जिसमें लिखा हुआ है submission of online examination form for June 2022 of IGNOU online programmes. तो कंफ्यूज नहीं होना है, ये एग्जाम फॉर्म ऑनलाइन प्रोग्राम्स के लिए है और ये कौन सा टर्म एंड एग्जाम है, जून 2022 का, क्योंकि इससे पहले वाला जो कंडक्ट करवाया गया था, मतलब 2-3 महीने पहले वो कंडक्ट करवाया गया था दिसंबर 2021 का, ठीक है। तो अब जून 2022 की बारी है। तो ऐसे में यहाँ पर मतलब बहुत ज़्यादा ये राहत भरी खबर है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि ऑनलाइन कोर्सेज के जो एग्ज़ाम थे वो काफ़ी लेट टाइम से ले रहा है IGNOU. देखिए यहाँ पर 2023 आ गया है, लेकिन जून 2022 के ही एग्जाम हो रहे हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा कम मतलब अच्छे से मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा कि आपको एग्जाम फॉर्म को कैसे फिल करना है, एग्जाम फॉर्म की लास्ट डेट क्या होगी, एग्जाम का पैटर्न क्या होगा, फीस क्या होगा, सभी चीज़ें बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन करना है, ignou dot A C dot in, ठीक है। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करूंगा। लिंक ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है, जैसा मैंने दिखाया अलर्ट सेक्शन में राइट हैंड साइड पे इस submission of online examination form for June 2022 of in IGNOU online programmes, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आप उस ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाओगे जहां से आपको एग्जामिनेशन फॉर्म को सबमिट करना है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, उनको हमें ध्यान में रखना है। जैसा कि मैंने बताया कि एग्जाम फॉर्म कब से फिल किया जा रहा है, तो 2 जनवरी रात में ही अपडेट आया था, कल थी 2 जनवरी, और ये 15 जनवरी तक ओपन रहेगा, ठीक है। तो अभी आपके पास प्लेंटी ऑफ टाइम है कि आप डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा एग्जाम आपको देना है, कौन सा नहीं देना है। मैं तो ये कहूँगा कोई भी एग्जाम छोड़ना नहीं है, सभी फिल कर दीजिए, क्योंकि कोई ज़्यादा कॉस्टली इसमें फीस नहीं है। मतलब अगर आप एग्जाम को स्किप करोगे तो आपके लिए ही आगे जाके वो मतलब दिक्कत करेगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो एग्जामिनेशन पैटर्न होगा वो दो टाइप का होगा। जितने भी सर्टिफिकेट और डिप्लोमा प्रोग्राम है, जितने भी स्टूडेंट जो सर्टिफिकेट प्रोग्राम और डिप्लोमा प्रोग्राम में इनरोल कर चुके हैं, उनके लिए जो क्वेश्चन पेपर आएगा वो Multiple Choice Question होंगे, उनमें उनको टिक लगाना होगा। लेकिन जो UG कोर्सेस होंगे, बैचलर डिग्री प्रोग्राम होगा और पोस्ट ग्रेजुएशन PG कोर्सेस होंगे, उनमें उनको सब्जेक्टिव टाइप का आंसर लिखना होगा। अब देखिए यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन फीस है वो दो सौ रुपये पर कोर्स है, मतलब कि अगर आप एक कोर्स का एग्जामिनेशन फॉर्म फिल करते हो तो आपको दो सौ रुपये देना होगा, दो का करते हो तो चार सौ रुपये, यानी दो सौ के मल्टीपल में आपको पे करना पड़ेगा। अब दूसरी बात रही कि जो IGNOU के ऑनलाइन कोर्सेस हैं, इसमें बहुत सारे स्टूडेंट मतलब फॉरेन के भी इनरोल करते हैं, मतलब विदेशों से भी लोग यहाँ पर एडमिशन लेते हैं IGNOU में ऑनलाइन कोर्सेज में, ठीक है। तो उनको ट्वेंटी डॉलर पर सब्जेक्ट पे करना है, ठीक है। अगर कोई बंदा बाहर से एग्जाम फॉर्म को फिल कर रहा है तो। अब देखिए इसमें अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, ठीक है, मतलब एग्जामिनेशन फॉर्म में कुछ आपको लगता है कि नहीं डिस्क्रिपेंसी है, तो आप इनको मेल कर सकते हो I O P support at the rate IGNOU online dot A C dot in. ये तो रही बात। अब देखिए यहाँ पर कुछ prerequisite for submission of exam form है, उसको देख लेते हैं। Registration for the course is valid and not time barred, ठीक है। Required number of assignment as applicable for the courses filled for appearing in the term end examination has been have been submitted. मतलब कि जितने भी आप एग्जामिनेशन फॉर्म फिल कर रहे हो जितने सब्जेक्ट का, उनका असाइनमेंट आपका सबमिट हो जाना चाहिए, मतलब हो, हो गया हो तभी फिल करना है, नहीं तो नहीं करना है, ठीक है। अब देखिए आपको सिंपली क्या करना है कि यहाँ पर एक डिक्लेरेशन का चेक बॉक्स है, ठीक है, ये पढ़ना चाहते हो तो पढ़ लेना आप, नहीं तो यहाँ पर सिंपली इसको चेक बॉक्स पे क्लिक करना है और proceed to fill online examination form पे क्लिक कर देना। उससे पहले दोस्तों मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो पेमेंट होगी आपकी वो debit card, credit card, internet banking से ही होगी। ध्यान रखना इस बात का। बहुत सारे स्टूडेंट पूछते रहते हैं कि सर हमारी पेमेंट नहीं हो रही है, पेमेंट अटक गई है, ऐसा कुछ कहने लगते हैं। तो ये चीज़ें ध्यान रख लेना, इन्होंने पहले ही क्लियरली बता रखा है debit card, credit card, internet banking से। मैं तो कहूँगा आप डेबिट कार्ड से पेमेंट करना बहुत ही ईजिली हो जाता है, ठीक है। In case the payment is deducted but no acknowledgement receipt is generated, the student is advised to wait 72 hours to check the status of examination form, ठीक है। अब देखिए आपने एग्जाम फॉर्म फिल कर दिया, पेमेंट भी कर दी, लेकिन आपके पास एक्नॉलेजमेंट स्लिप नहीं आ रही है, रिसिप्ट नहीं आ रही है कि आपका एग्जामिनेशन फॉर्म सबमिट हो गया है कि नहीं, तो आपको पैनिक में नहीं आना है दोस्तों। पैनिक में आओगे काम खराब हो जाएगा, ठीक है। कम से कम 72 आवर्स तक वेट करना है और 72 आवर्स तक भी मतलब कोई इसमें मतलब आपको नहीं मतलब इसमें दिख रहा है कि आपका एक्नॉलेजमेंट स्लिप डाउनलोड हो रहा है कि नहीं, तो आपको क्या करना है, इनको मेल करना है term end exam at the rate IGNOU dot A C dot in, ठीक है। और सीसी में किसको रखना है, I O P support at the rate IGNOU online at dot A C dot in, इनको सीसी में रखना है। और मेल किनको करना है, term end exam at the rate IGNOU dot A C dot in. किसके लिए, अगर एग्जामिनेशन फॉर्म का एक्नॉलेजमेंट स्लिप आपका जनरेट नहीं हो रहा है। उससे पहले आपको इस मतलब जो यहाँ पर पेमेंट स्टेटस है उसको चेक करते रहना है 72 आवर्स तक, ठीक है। इसमें इन्होंने संडे, सैटरडे और जितने भी हॉलीडे है उनको हटा के 72 आवर्स बता रखा है, तो इसका ध्यान रख लेना है, किसी दिन मतलब संडे सैटरडे हो उस दिन ना चेक करना आप। अब देखिए तो जैसे ही आप इस डिक्लेरेशन के चेक बॉक्स पे क्लिक करोगे और proceed to fill online examination पे जाओगे, तो यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना इनरोलमेंट नंबर डालना है और आपको अपना प्रोग्राम चूज़ करना है। प्रोग्राम चूज़ करने के बाद चॉइस ऑफ एग्जाम मोड, अब देखिए यहाँ पर बहुत स्टूडेंट कंफ्यूज होंगे, तो मैं बताना चाहता हूँ, ऑलरेडी बहुत सारे स्टूडेंट को मैं बता चुका हूँ कि जो ऑनलाइन फॉर्म है, जो ऑनलाइन कोर्स है, उनका जो एग्जामिनेशन होगा उसका दो मोड है, एक पेन पेपर टेस्ट है, एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। पेन पेपर में आपको सब्जेक्टिव आंसर लिखने होंगे, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में मतलब कि सब्जेक्टिव आंसर लिखना बहुत ही मुश्किल है, तो वो आपका पेपर शायद Multiple Choice Question का बनाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखना है, या कुछ ऐसा बनाएंगे जिसको कि कंप्यूटर पे दिया जा सके। कोई भी स्टूडेंट इस मतलब ख्याल में ना रहे कि जो ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी होगा, ये घर पर होगा। घर पर बिल्कुल भी नहीं होगा। ये कहाँ होगा? IGNOU के एग्जाम सेंटर पे ही होगा। बहुत सारे स्टूडेंट पूछते रहते हैं, सर ऑनलाइन कोर्स में एडमिशन लिया है तो क्या हमारा जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन घर पे बैठ के दे सकते हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं होने वाला है। आपको IGNOU के एग्जाम सेंटर पे ही जाना पड़ेगा एग्जाम देने के लिए। अब इसके बाद क्या करना है आपको, आपको अपना यहाँ पर रीजनल सेंटर चूज़ करना है। रीजनल सेंटर चूज़ करने के बाद ये कैप्चा कोड डालना है। सबमिट करने के बाद आपके पास एक मतलब पूरा खुल के आ जाएगा, जिसमें आपको अपना बेसिक डिटेल फिल करना है, नाम, मोबाइल नंबर, एड्रेस, ठीक है। एड्रेस पहले से आ जाएगा, उस पर चेकबॉक्स पे क्लिक करना है बस, ठीक है। आपको अपना मतलब ए, मतलब बेसिक डिटेल फिल करना है। उसके बाद आपको अपनी प्रोग्राम को सेलेक्ट करना है, जितने भी प्रोग्राम है जिनका एग्जाम देना चाहते हो, ठीक है, उनको सेलेक्ट करना और फिर प्रोसीड टू मतलब पेमेंट के लिए करना और पेमेंट करके डन कर देना, आपका एग्जाम फॉर्म सबमिट हो जाएगा। दोस्तों मैं फिर से बताता हूँ, अगर कोई भी प्रॉब्लम आ रही है आपको एग्जाम फॉर्म को फिल करने में, तो मतलब आप मुझसे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो टेलीग्राम के मतलब माध्यम से। सिंपली आपको क्या करना है, टेलीग्राम ओपन करना है, सर्च करना है IGNOU BABA जी, जो सबसे टॉप पे ग्रुप आएगा, ठीक है, उसको ओपन करना है और अपने क्वेश्चन को वहाँ पे पुट करना है और पूछना है जो पूछना चाहते हो। अगर एग्जाम फॉर्म को फिल करने में प्रॉब्लम आ रही है, नहीं फिल कर सकते हो, मतलब आपको नहीं समझ में आता है कि कैसे फिल करना है, तो आप मतलब मुझसे डायरेक्टली पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हो। मैं वहाँ आपको गाइड कर दूंगा कि कैसे आपको आप, आपके एग्जाम फॉर्म को फिल करना है। I hope दोस्तों आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि जितने भी IGNOU के अपडेट्स हैं वो हमारे चैनल पे ऑथेंटिक तरीके से आपको मिलेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you very much.